हाव रूफीक्स वान प्लस ट्री कैमरा ब्लेक स्क्रीन एंड नोट ओपिनिंग प्राबलम नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास के दिवा और साथी साथ और नहीं हो पा रहें तो कैसे आपको सॉल्फ करना है यही मैं आपको इस वीडियो पर सॉलुइशन शो करके बताने वाला हूं ठीक है तो फिक्स करने के लिए आपको वीडियो जो है पुरा देखना होगा शुरू से लेकिया अंतक जितना भी सॉलूइशन ह सॉलू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाते तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्राइबिम के रि होते ठीक है अगर नहीं होते तो जाएए अपने मोबाइल के सेटिंग पर उसके बाद आपको इस तरह के का इंटरफेस मिलेगा नेक्स्ट में आपको जाना है एपस एंड नोडिकेशन पर और उसके वाद आपको बेक करना है मेक शूर सारे परमिशन इनेवल रहे उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक करके देखिए अगर आपने केमरा वगेर ऑपें कर रखाए तो रिसेंट बटन पर क्लिक कीजिए और क्लियर और पर क्लिक कर दीजिए ठीक है तो क्लियर हो जाएगा भी रिस्टार्ट हो जाएगा मोबाइल भी रिस्टार्ट कर देगा तो उसके बाद आपका प्रॉब्लेम फिक्स हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रॉब्लेम फिक्स कर सकते हैं इनी चांस अगर इसके बाद भी प्रॉब्लेम सॉल्फ नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है मोबाइल को safe mode पे reboot करके देखिए उसके लिए power button को press and hold करके रखना है power off के switch को 2 second click करके रखना है और ok कर देना है जैसे ही ok करेगा आपको यहाँ पे दिखेगा कि आपके phone off हो रहा है और जब safe mode पे आपका mobile restart हो जाएगा आपका problem भी solve हो जाएगा by any chance अगर आपका problem solve नहीं होते तो दोस्तो आपको जाना है setting उसके बाद आपको जाना है system पर और software को update कर देना है जैसे ही दोस्तो आपका software update होगा आपका problem भी fix हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तो आप अपने camera black screen and not opening problem solve कर सकते हैं तो यह था दोस्तो आपका solution उमीद करते हैं आपको वीडियो पसने होगा आज के लिए बस इतना ही thanks for watching